वही लोग हैं। और ये कोई नहीं, केंद्र की Modi सरकार और Delhi के एलजी, भारतीय जनता पार्टी के मिली भगत का नतीजा है कि ऐसी घटनाएँ हो रही हैं। ये कोचिंग सेंटर में, बेसमेंट में कोचिंग की क्लासेस और लाइब्रेरी, ये आज से चल रहे हैं क्या? ये आज से चल रहे हैं? 25 25 30 30 साल पुराने कोचिंग सेंटर है। 25 25 30 30 साल से बेसमेंट में उनकी क्लासेस चल रही हैं, उनकी लाइब्रेरी चल रही है। पंद्रह साल तक तो एमसीडी में भारतीय जनता पार्टी थी, उसने कार्रवाई क्यों नहीं की? हमारी मेयर तो कल से बहुत सारे जो अवैध कोचिंग कोचिंग सेंटर चल रहे थे बेसमेंट के अंदर, उसको सील कर रही है, कार्रवाई कर रही है। तो आखिर ये कार्रवाई पहले क्यों नहीं हुई? Delhi के एलजी महोदय का आज मैंने बयान पढ़ा अखबारों में, कह रहे हैं ये ड्रेनेज सिस्टम जो ब्लॉक हुआ है ये 10 साल की देन है। खुद एलजी का बयान है कि ड्रेनेज सिस्टम जो ब्लॉक हुआ है वो 10 साल का 10 साल की देन है, 10 साल की देन। कौन था भैया 10 साल से? आम आदमी पार्टी तो एक साल से आई एमसीडी में। आप बताइए कौन था? 15 साल तक भारतीय जनता पार्टी थी। आपको खाली ब्लेम गेम करना है तो कीजिए आप, उसके लिए आप स्वतंत्र हैं, वही आप करते हैं। लेकिन अगर आप वास्तविकता जानेंगे तो आप मुझे बताइए, 10 साल से अगर खुद एलजी कह रहे हैं कि ड्रेनेज जो ब्लॉक हुआ है, ड्रेनेज सिस्टम जो बर्बाद हुआ है, वो 10 साल की देन है, तो 10 साल में कौन था? 15 साल से एमसीडी में BJP थी, तो आप मुझे बताइए ये बेसमेंट में कोचिंग क्लासेस और लाइब्रेरी कैसे चल रही थी, इन पे क्या कार्रवाई हुई?